नमस्ते दोस्तों, मैं Sonia Goyal Jaipur the pink city channel पर आपका स्वागत करती हूँ। ये तो आप जानते ही हैं कि अगर हमारी बॉडी के किसी भी अंग में खून का फ्लो ठीक से नहीं हो तो उस अंग में, उस बॉडी पार्ट में कमजोरी आ जाती है, वो अंग ठीक से काम नहीं करता है। यही बात नीचे के अंग की कमजोरी की प्रॉब्लम पर भी लागू होती है। इसलिए अगर आप भी इस प्रॉब्लम से परेशान हैं तो ayurveda के ग्रंथों में मौजूद ये नुस्खा आपको पहले दिन से ही जोरदार असर दिखाएगा। इसको यूज करते ही आपको महसूस होगा कि आपकी नसों में खून का फ्लो अच्छे से होने लगा है और आपके अंग में कड़कपन बढ़ गया है। अपनी नसों की कमजोरी दूर करने के इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको डेली रसोई में यूज होने वाली सिर्फ तीन चार चीजें चाहिए, जिसमें से सबसे पहली चीज हम ले रहे हैं खीरा, क्योंकि खीरे को ayurveda में नसों को ताकत देने के लिए बहुत ही अच्छी दवा बताया गया है। आपको करना ये है कि सिर्फ एक खीरा ले लेना है। एक दिन की खुराक बनाने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक खीरा लेना काफी है, क्योंकि चरक संहिता में सूत्र स्थानम में पुरुषों के लिए पूरे यूरिन सिस्टम और जनन तंत्र के लिए इसको इतना पावरफुल बताया गया है कि जिस तरह इस नुस्खे में इसको यूज करना मैं बताऊंगी, उस तरीके से इसको यूज करने से एकदम ढीले बेजान अंग में भी कड़कपन आ जाता है। इसलिए इस नुस्खे में हम एक खीरा लेंगे और इसे धोकर इस तरह से छील लेंगे। बहुत ही आसान काम है। छीलने के बाद एक बार फिर से इस खीरे को हम अच्छी तरह से धो लेंगे। फिर इसको इस तरह बीच में से चीरा लगाते हुए लंबाई में काट लेंगे। उसके बाद इसके बीज भी इस तरह हटा देंगे, क्योंकि इस नुस्खे में खीरे के बीज भी हमको नहीं चाहिए। अब इस खीरे को थोड़े छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। जिसको कुकिंग नहीं आती वो भी ये काम एकदम आसानी से कर सकता है और ये नुस्खा यूज करके अपनी ढीली नसों की ताकत बढ़ा सकता है। ये देखिए, एकदम फटाफट से खीरा कट गया है। अब जो दूसरी चीज हम ले रहे हैं वो है हरी इलायची, क्योंकि अष्टांग हृदयम में सूत्र स्थानम के तीसरे चैप्टर में इलायची को जोश बढ़ाने, नसों की कमजोरी दूर करने और नसों को ताकत देने के लिए बहुत ही अच्छी दवा बताया गया है। आपको करना यह है कि सिर्फ तीन हरी इलायची ले लेनी है। एक दिन की खुराक बनाने के लिए सिर्फ और सिर्फ तीन हरी इलायची लेना काफी है, क्योंकि इसकी तासीर थोड़ी ठंडी होती है तो ये बहुत ज्यादा नहीं लेनी है। इसलिए इस नुस्खे में हम सिर्फ तीन हरी इलायची लेंगे और इनको इस तरह थोड़ा सा कूट लेंगे। बहुत ही आसान काम है। थोड़ा सा कूटने से ये इलायची खुल जाएगी। तब इसको छील कर इसके सारे दाने निकाल लेंगे और छिलका हटा देंगे। अब आप इन दानों को कूट लीजिए या इस तरह खरल में पीस लीजिए। इसको मिक्सी में नहीं पीसना है, क्योंकि तेज स्पीड पर मिक्सी में पीसने से इलायची का नेचुरल ऑयल जल जाता है। ऐसे में इसका असर आपको बहुत कम मिलेगा और आप नुस्खा यूज करके भी अपनी कमजोर नसों की ताकत बढ़ा ही नहीं सकेंगे।
तो इस तरह तीन हरी इलायची के दानों को कूट पीस कर पाउडर बना लीजिए। ये एकदम इजी काम है। ये देखिए, एकदम जल्दी से हो गया। अभी फिलहाल इसको हम साइड में रखते हैं और अगली चीज भी इस नुस्खे के लिए देख लेते हैं। अब जो तीसरी चीज हम काम में लेंगे वो है ये हरा धनिया। ये क्यों लेंगे? क्योंकि पूरे यूरिन सिस्टम को अंदर से क्लीन करके उसमें नई जान डाल देने के लिए हरे धनिया की पत्तियां और खीरे का कॉम्बिनेशन ayurveda में अमृत बताया गया है। बात चाहे पेशाब में जलन की हो, यूरिन इन्फेक्शन की हो, पेशाब के साथ धातु गिरने की प्रॉब्लम हो, रुक रुक कर पेशाब आता हो या पुरुषों में शुक्र की कमी हो, हरा धनिया इन सारी की सारी प्रॉब्लम्स को ठीक करता है। धनिया की पत्तियों को इस तरह से डंठल से अलग कर लेंगे, क्योंकि इस नुस्खे में हमको सिर्फ धनिया की पत्तियां ही चाहिए, डंठल नहीं चाहिए। तो बस इस तरह धनिया की पत्तियां अलग करके अच्छी तरह धो लीजिए, जिससे इनकी सारी धूल मिट्टी निकल जाए। इस नुस्खे में हरा धनिया हमको कितना चाहिए? ये हमको लेनी है करीब एक कटोरी पत्तियां। एकदम हरी हरी पत्तियां होनी चाहिए, पीली पड़ी हुई पत्तियां काम में नहीं लेंगे। नुस्खा बनाने के लिए जो तैयारी हमको करनी थी वो हमने कर ली है, इसलिए अब ये खीरा और धनिया हम मिक्सी में डालकर पीसेंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। ये देखिए, खीरे और धनिया का शानदार जूस बन गया है। इसको एक ग्लास में निकाल लेंगे और फिर इसमें कुछ और चीजें भी डालेंगे। सबसे पहली चीज इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच सौंठ का पाउडर। ayurveda के साथ साथ अब तो अमेरिका की नेशनल लाइब्रेरी ऑफ मेडिसिन पर भी सौंठ के फायदे पर रिसर्च पेपर्स मौजूद हैं। सौंठ आपको इस नुस्खे में दो फायदे करेगी। पहला फायदा तो ये कि ये कमजोर नसों को ताकत देगी। दूसरा फायदा ये होगा कि खीरे और धनिया की तासीर ठंडी होती है, जबकि सौंठ की तासीर गर्म होती है। तो इस नुस्खे में सौंठ यूज करने से इस नुस्खे की तासीर बैलेंस हो जाएगी। दूसरी चीज इसमें डालेंगे आधे नींबू का रस, क्योंकि इसमें मौजूद विटामिन सी ये फायदा करेगा कि आपकी इम्यूनिटी को और आपकी स्ट्रेंथ को मजबूत रखेगा। और ये दोनों ही बातें नसों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और सबसे आखिरी चीज इसमें डालेंगे तीन हरी इलायची का पाउडर, जो अभी नुस्खे के शुरू में हमने बनाया था। बस अब इसको अच्छी तरह मिक्स कीजिए और ये टेस्टी और हेल्थी जूस पीजिए। इसको आप दिन में किसी भी टाइम पी सकते हैं, लेकिन रात को नहीं पीना चाहिए। ये आप डेली एक महीने तक पीजिए और फिर देखिए कमाल। एक महीने बाद आप खुद वीडियो में कमेंट करके बताएंगे कि इतने कम पैसे में घर बैठे ही कैसे आसानी से आपकी मुश्किल प्रॉब्लम एकदम सॉल्व हो गई। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी।